हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो मैं चैनल फ्रेंड्स आज की लेसन में हम लोग जानेंगे कार्प के बारे बे क्यों हम लोग हाई-वे में कार्प प्रोवाइड करते हैं and different types of कार्प के बारे में हम लोग इस लेसन में अच्छी तरीके से जानेंगे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल सिबिल नोटबुक पे नए हो तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लिजे अगर आप लोगो को मेरा वीडियो पसंद आता है तो जरूर लाइक करना और दोस्तों के साथ सेर करना मत भूलना कार्ब क्या होता है कार्ब इंडिकेट दा बाउंडरी बीटूइन दा कैरी जोए एंड शोल्डर और आइलेंड और फूटपाथ करते हैं तो इसको हम लोग कह रहे हैं कार्ब कि इस पिक्टर पर आप लोग कार्व देख पा रहे हैं एक आपका कार्व लेकें हॉइड में एक अब करी जो है और बीच में एके मेडियान तो इसमें बीच में है देहिए आपका नेफ़ेंस देखता है डिप्रेंट टाइपस आप कार्ब के बारे में पहला है देखिए लो और माउंटेबल कार्ब माउंटेबल ओवाड से आपको पता चल रहा है कि आसानी से जो वेहिकल है इसके उपर से हम लोग माउंट करवा सकते हैं और चड़ा सकते हैं ओके तो इसको हम लोग कह रहे हैं लो और माउंटेबल कार्ब ओके इसका हाइड होता है देखिए 10 cm from the edge और इसका स्लोप ऐसे होता है कि इसके उपर से वेहिकल हम लोग माउंट कर सकते हैं इसलिए हम लोग इसको लो और माउंटेबल कार्ब बोल रहे हैं अब फ्रेंड हम लोग देखते हैं सेकेंड टाइप सेकेंड टाइप है आपका सेमी बेरियर टाइप ओके तो कहां पर हम लोग इसको यूज करेंगे वें दा पेडेश्टेंड ट्राफिक इस हाई इस कार्ब्स आर प्रोवाइड़ेड ओके तो फ्रेंड यह है आपका कैरीज है इसके उपर से आपका वेहिकल पास कर रहे है यह है आपका कार्ब और इधर है आपका माल लीजे सोल्डर और फूटपाथ है अगर इसके उपर से पेडेश्टेंड ट्राफिक बहुत ही ज़्यादा है तो उस केस में हम लोग सेमी बेरियर टाइप यूज कर रहे है त्यार हाइट इज 15 सेंटिमीटर एबाब दा पेब्मेंट ओके जो पेब्मेंट एज है इसके उपर से इसका हाइड होता है 15 सेंटिमीटर का अगर बहुत ही जरूरत पड़े किसी ड्राइबर को वेहिकल को पार्क करने के लिए तो विद साम डिफिकैल्टी इसको हम लोग इसके उपर से पार्क करवा सकते हैं तो इसलिए हम लोग इसको सेमी बेरियर टाइप बोल रहे हैं ओके फ्रेंड्स थार है देखिए आपका बेरियर टाइप ओप कर्व ओके बेरियर से ही नाम से ही आपका पता चल रहा है एक बाधा है बीच में ते आर डिजाइन फोर डिसकारेज वेहिकल फ्रम लीविंग दा पेब्मेंट ओके दे आर प्रोवाइड होएं देर इस कॉंसीडर करेंगे जहां पर जो पेडेस्ट्रेंड ट्राफिक है बहुत ही ज्यादा है उसकेस में हम लोग इस टाइप ओप कार्व पाथ इसमें आना सके है कहां पर हम लोग यूज करेंगे जहां पर जो पेडेस्ट्रेंड ट्राफिक है बहुत ही ज्यादा है उसकेस में हम लोग इस टाइप ओप कार्व को यूज करवा सकते हैं अब इसका हाइड होता है देखिए 20 cm from the edge इसका हाइड भी ज्यादा हो रहा है और इसका जो स्लोप ह कर रहे हैं तो यह है आपका बेरियर है टाइप ओप कार्व कि फिरेंड लास्ट है देखनाउ मस करो च多के स्वें एकक alb कार्ब कर्ब ओके रर यूज्ड़ूंए इन रूरराल रोड डूरल रोड इसमें हम लोग यूज़ कर रहे हैं इसको रेंध्रोक्त तो यह है आपका submerged curve, इसको हम लोग use कर रहे हैं generally for lateral confinement and stability of the pavement, एक तो है जो shoulder and carry जो है इसके बीच में हम लोग एक boundary create कर रहे हैं और जो carry जो pavement है इसका lateral confinement के लिए हम लोग submerged curve को use कर रहे हैं, basically rural roads में हम लोग इसको use करते हैं So friends एथा कार्ब के बारे में, hope you understand this video, if you understand this video then like this video, share with your friends and please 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 subscribe my channel, दोस्तों मिलते हैं अगले lesson पर